नमस्कार श्रोताओं, आप लोग सुन रहे हैं Kumaon Vani पर कार्यक्रम दिदबेड़ा क्वीर। श्रोताओं, नववर्ष के इस अवसर पर हम इस कार्यक्रम के दौरान कुछ ऐसी बालिकाओं से आपको मिलवाएँगे जो अपने जीवन में कुछ बेहतर और कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे समाज में एक रूढ़िवादी विचारधारा है कि बालिकाएँ घर में ही अच्छी लगती हैं, लेकिन आज धीरे-धीरे समाज बदल रहा है और इस रूढ़िवादी विचारधारा को भी खत्म किया जा रहा है। इसीलिए तो देखिए ना, आज हर क्षेत्र में बालिकाएँ अपना परचम लहरा रही हैं। इसीलिए हम इस कार्यक्रम के दौरान कुछ उन बालिकाओं से आपको मिलवाएँगे जो समाज में अपनी एक नई पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं। श्रोताओं, आज इसी क्रम में हम आपको लिए चलेंगे जीवी ब्यूटी पार्लर भटेलिया में। यह पार्लर अत्यंत ही सुंदर और आरामदायक है, जिसे रेखा आर्या चलाती हैं। तो आइए चलते हैं और करते हैं उनसे उनके व्यवसाय से जुड़ी हुई कुछ बातचीतें।
नमस्कार, मेरा नाम रेखा आर्या और मैं बात कर रही हूँ भटेलिया जेवी ब्यूटी पार्लर से। मेरा यहाँ भटेलिया में पार्लर है और लगभग तीन साल से मैं यहाँ पर उसमें काम कर रही हूँ।
तो रेखा, जैसे आपने बोला कि आप तीन साल से पार्लर का काम कर रही हैं, तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि शुरुआत कैसे हुई? मतलब आपको मतलब बचपन से ही ये विचार आया कि मैं पार्लर का काम करूँगी या फिर कोई और कारण रहा पार्लर खोलने का?
ऐसा कुछ नहीं था, बचपन से ही चलाऊँगी वाला पार्लर का कुछ नहीं था, लेकिन थोड़ा इंटरेस्ट था मुझे दुल्हन तैयार करना, मेहंदी लगाना, हेयर स्टाइल करना, बचपन से ही शौक था। उसके बाद बाद में जब कुछ और भी कर रही थी काम और पढ़ाई, उसके बाद लास्ट कुछ नहीं ऑप्शन था तो फिर मेरे भैया ने मेरे को बोला कि जब इंटरेस्ट है तो कर क्यों नहीं रही है। उसके बाद तब जाके मैंने ये डिसीज़न लिया, मैंने कोर्स किया और आज अच्छा चल रहा है काम।
तो आपने ये जब घर में बताया, क्योंकि ठीक है भाई तो समझ गए कि यार बहन का इंटरेस्ट पढ़ाई में तो है नहीं, इसके लिए पार्लर का काम सही रहेगा, लेकिन हमारे पेरेंट्स जो होते हैं उनकी उम्मीदें थोड़ी हमसे ज़्यादा होती हैं। तो आपने जब अपने माँ पापा को बताया कि मैं पार्लर का काम करना चाह रही हूँ, तो उनका क्या रिएक्शन था, मतलब क्या कहा उन्होंने?
मेरी फैमिली का ऐसा नहीं था, मेरी फैमिली थोड़े खुले विचारों की है और थोड़ा सा मतलब मेरे को लेके थोड़ा कुछ ज़्यादा ही होता है कि मैं थोड़ा सा कमज़ोर टाइप का जो एक बच्चा होता है तो फैमिली में वो था।
अच्छा।
तो ऐसा था कि मम्मी पापा भाई बहन सभी का ऐसा सोचना था कि ये करे कुछ करे और अपने पैरों में खड़ी रहे।
तो ये तो बहुत बढ़िया बात है और देखिए आज आप अपने पैरों पे कहीं ना कहीं खड़ी भी हैं। और थोड़ा सा मैं आपसे ये जानना चाहूँगी क्योंकि आपने बोला कि मैंने कोर्स किया था ना, आपने पार्लर का कोर्स कहाँ से किया, मतलब कैसे किया, किसने आपको बताया कि यहाँ से पार्लर का कोर्स करो?
यही था, पहले भैया ने बोला, उसके बाद मेरे छोटे भाई बहन जो थे वो कॉलेज करते थे अल्मोड़ा से। उसके बाद मेरी छोटी बहन ने पता करा कि कहाँ पर होगा करके, तो अब रहने की सुविधा भी देखनी थी, सब कुछ देखना था और अकेले जा नहीं सकती थी। तो फिर उसके बाद वहाँ अल्मोड़ा में जाके मैंने कोर्स करा। कोर्स मैंने एक जगह प्राइवेट से वैसे भी करा और उसके बाद गवर्नमेंट वाला भी करा।
और उन्होंने आपको मतलब सर्टिफिकेट अपना उपलब्ध करवाया था?
नहीं, प्राइवेट वाले से नहीं था, और जो मैंने गवर्नमेंट वाला बोला उसमें था सर्टिफिकेट।
गवर्नमेंट वाला कौन सा?
गवर्नमेंट स्कीम आई थी वहाँ पर, तो उससे करा था कौशल विकास योजना जो प्रधानमंत्री द्वारा चलाई जा रही थी, वहाँ पर भी मैंने चार महीने का करा था कोर्स।
हम्म। जैसे आपने बोला कि फैमिली खुले विचारों की थी, बहुत ज़्यादा सपोर्टिव थी, तो थोड़ा सा फैमिली का ही मैं पूछना चाहूँगी कि फैमिली की आजीविका कैसी थी, मतलब किस स्तर की फैमिली रही है आपकी?
नहीं, पहले तो मतलब था घर में बहुत दिक्कत भी रहती थी। हम तो छह भाई बहन हैं, तो करने के अब पापा एक अकेले उसमें जल संस्थान में है पापा, और वो भी संविदा वाले हुए, तो इतनी अच्छी खासी सैलरी नहीं है, इतना वो नहीं है, तो फिर दिक्कत होती थी हमें।
अच्छा। हाँ।
फिर हमने जो भी है अपनी मेहनत, पापा ने भी कभी हमें पीछे हटने नहीं दिया, उन्होंने हमारे पीछे करा तो हमने भी उनको कभी निराश नहीं करा।
हम्म।
अब उसके बाद फिर मेरे बड़े भैया टीचर हैं, गवर्नमेंट टीचर हैं।
अच्छा।
हाँ, तो उनका फुल सपोर्ट बड़े वाले भैया का मेरा बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहता है हर स्तर पे।
जी, तो रेखा आप लोगों की खेती बाड़ी भी थी या फिर पिताजी का जितना इनकम सोर्स है उसी से घर चलता था?
नहीं, खेती बाड़ी का भी है, खेती बाड़ी भी हुई, बहुत ज़्यादा नहीं करते, थोड़ा बहुत जो भी है जितना हो सकता है उतना करते हैं।
बिल्कुल।
हाँ।
ये कह सकते हैं कि आपको मतलब एक ऐसा मोमेंट भी आपके जीवन में आया जब आपको लगा कि यार फैमिली सरवाइव कर रही है अभी, क्योंकि पापा अकेले हैं घर में कमाने वाले, फिर अच्छा है कि भाई की गवर्नमेंट जॉब लग गई तो वहाँ से थोड़ा आपको सपोर्ट मिल गया, तो बहुत अच्छा है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो हैं बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन जहाँ पर पैसों की बात आती है वहाँ पर वो थोड़ा सा निराश हो जाते हैं, क्योंकि उनको लगता है फाइनेंशियली परिवार उनको सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। तो अब जैसे कि हम परिवार पर ही बात कर रहे हैं, तो थोड़ा सा जानना चाहूँगी कि आप अपने घर परिवार और अपने व्यवसाय के बीच में तालमेल कैसे बैठाते हो? मतलब क्या कोई ऐसी दिक्कत होती है कि यार घर में खेती बाड़ी भी है वो भी करो और अपना यहाँ भी करो, ऐसा कुछ कभी चैलेंज आया है?
नहीं, जब पहले शुरुआती, अब तो शादी हो गई है, पहले जब शुरुआती में करा था उसमें कुछ नहीं था ऐसा कि कुछ भी मेरे मेरे ऊपर तो पहले से ही काम का ऐसा प्रेशर कभी नहीं रहा।
हाँ।
वो मेरा मन का होता था कि मैं करूँ नहीं करूँ, पढ़ाई के साथ भी नहीं, कभी किसी चीज़ में पहले भी जॉब वॉब करी तो उसमें भी कभी कुछ नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद अभी अब होता है थोड़ा शादी के बाद थोड़ा घर भी देखना ही देखना होता है, कुछ नहीं तो घर का काम भी देखना होता है, टाइम उनको भी देना है, अपना यहाँ के लिए भी टाइम निकालना है, और दिक्कत आती है सीजन टाइम।
हम्म।
अच्छा तो जैसे आपने बोला कि अब तो शादी हो गई है, जब अनमेरिड थे तब थोड़ी कम परेशानियाँ होती थी। अब शादी के बाद अगर हम बात करें, क्योंकि बहुत सारी शादीशुदा महिलाएँ ये होती है ना कि जैसे ही शादी हुई अपना काम छोड़ देती हैं, क्योंकि परिवार को भी देखना है। तो आपको थोड़ा सा अगर हम जाने कि अभी वर्तमान में मतलब किस किस तरह के छोटी छोटी चैलेंज आपको महसूस होते हैं कि यार आ, मतलब मेरे को थोड़ा सा दिक्कत हो रही है अपने परिवार को देखने में या घर को देखने में या अपने व्यवसाय को देखने में?
इतना ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन वही होता है कि घर में अब बहू जहाँ से हो गई तो फिर उसके बाद कई जिम्मेदारियाँ घर में भी हो जाती हैं, तो उस चक्कर में थोड़ा सा होता है कभी, लेकिन ये है कि कभी भी कुछ भी होगा और मैं अपना काम नहीं छोड़ूँगी, वो मैंने पहले ही क्लियर करा है घर वालों से भी और हस्बैंड से भी, और इस चीज़ में हस्बैंड सपोर्टेड हैं, वो हर उसमें मेरा साथ देते हैं काम के उस पर।
अच्छा, कभी ऐसा हुआ है कि आप यहाँ से थके मांदे घर गए, घर में बर्तनों का ढेर पड़ा हुआ है, झाड़ू नहीं लगाया है, हैं? और मतलब ऐसा कभी सिचुएशन आपको फेस करनी पड़ी है घर में?
ऐसा होता नहीं है, कभी कभार थोड़ा होता है तो मैनेज हो जाता है।
तो आपको जब ऐसा दिखता है गुस्सा आता है?
गुस्सा तो मेरा हमेशा सातवें आसमान में रहता है, बहुत चिड़चिड़ी हो जाती हूँ।
अच्छा, तो आप मतलब चुपचाप जाके जो काम पेंडिंग पड़ा है उसको निपटा देते हो?
हाँ, जो पहले करने वाला काम है तो वो कर लूँगी, नहीं तो जो पहले करना है उसको करूँगी, उसके बाद अगर फिर भी किसी ने नहीं करा मेरे ऊपर ही है तो फिर तो करूँगी उसको।
बिल्कुल, तो श्रोताओं कहते हैं ना कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। यहाँ पर होता है बहुत सारी महिलाओं के साथ कि वो कहीं छोटी मोटी जॉब करती हैं, घर जाती हैं तो घर में बहुत सारा काम पड़ा हुआ है, फिर वो मतलब उनको गुस्सा आता है या कहते हैं कि या कह सकते हैं खुद ही कुंठित हो जाती हैं। उसने कहा कि यार नौकरी भी करो फिर इनका काम भी करो, तो उसमें बहुत अच्छी बात है। और रेखा आपकी स्माइल भी बहुत अच्छी है, मुझे लगता है कि आप मुस्कुराते हुए सारा काम कर देती होंगी तो परिवार में थोड़ा सा तालमेल बैठ जाता होगा। तो अब थोड़ा सा पारिवारिक पृष्ठभूमि से बाहर निकलते हैं। अब जानते हैं आपसे कि आपने जब ये पार्लर का काम शुरू किया था उस समय आपको क्या क्या चुनौतियां महसूस हुई थी?
आ, पहले जब मैं कोर्स करके आई उसके बाद यहाँ पर ना किराए की दुकान मिल रही थी, नहीं कोर्स के बाद तुरंत मैंने सोचा था कि मैं अपना ही करूँगी, कहीं और जॉब वॉब नहीं ढूंढूंगी।
हम्म।
तो उसके बाद यहाँ पर बात करी थी, पापा भैया लोगों ने बात करी थी दुकान के लिए, तो किसी ने हाँ कहा, किसी ने नहीं कहा, हम घूमते रहे उस चक्कर में। फिर मैंने हल्द्वानी में भी जॉब करी और उसके बाद फिर फिर तो लॉकडाउन ही हो गया था, तो मैं घर आ गई।
हम्म। हाँ।
घर आने के बाद फिर भी मतलब मेरे घर वालों का ये नहीं था कि तू बाहर जाके जॉब कर, अपना ही काम कर, जब सीख लिया तो अपना काम कर।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद फिर यहाँ जब यहाँ पर दुकान मिली लॉकडाउन के बाद अभी 2021 में, तब फिर यही था घर वालों का करो, उसके लिए फिर मैंने लोनिंग का करा।
हम्म। हम्म।
तो लोन लेके ही अभी भी किस्त चल रही है मेरी और किस्त मैं खुद देती हूँ, ऐसा नहीं कि बहुत प्रेशर किसी और पे भी डाला है मैंने, उसका नहीं हूँ।
अच्छा। अच्छा।
इतना हो जाता है मेरा, ठीक चल रहा है। स्टार्टिंग में चुनौतियाँ थी तो काम नहीं आता था, खाली दिन भी जाता था मेरा, आती थी बैठती थी दिन भर और उसके बाद अपने टाइम से चली जाती थी, तो फिर दिक्कत तो आती थी।
तो जैसे आपने बोला कि फाइनेंस आपने किया कहीं से ना मतलब कहीं से लोन उठाया। मैंने देखा है अक्सर लोग लोन की बात सुनते ही मतलब थोड़ा घबरा जाते हैं। उसने कहा लोन उठाओ फिर सर पे वो दे नहीं पाए तो परेशानी होगी। तो मतलब आपको किसने मोटिवेट किया इस चीज़ के लिए? क्योंकि कहीं ना कहीं मैं मानती हूँ लोन लेने के लिए मोटिवेशन भी चाहिए होता है। तो किसने आपको भरोसा दिलाया कि तू उठा तो सही लोन नहीं हो पाएगा तो हम सपोर्ट करेंगे?
तो वही है मेरी फैमिली जो है, मम्मी पापा भैया लोग जो हैं वो मतलब हमेशा मेरे पीछे खड़े, मेरे को कभी पीछे नहीं हटने देते हैं।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो वो हमेशा ही मेरे साथ हैं। भैया ने बोला था अगर बाई चांस नहीं होता है तो और ऑप्शन भी तो हैं।
हाँ। हाँ।
उन्होंने मेरे को कई तरीके बताए और उसके बाद नहीं तो क्यों नहीं चलेगा।
तरीके बताए।
यहाँ पर मैंने खुद मतलब जब मैं खोलने वाली थी उससे एक हफ्ता पहले मतलब मैं यहाँ पर बैठ के मैंने देखा कि भटेलिया के अंदर काम आता है नहीं आता है, हमारी एरिया में ज़रूरत है नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तब जाके मैंने कहा नहीं कि हाँ काम आता है। दुकान मैंने किराए पे ले ली थी लेकिन मैंने काम स्टार्ट नहीं करा था।
अच्छा।
वो इस चक्कर में कि मुझे पता नहीं था कि नहीं इतना काम आता है नहीं आता है। जब पहले यहाँ एक ही पार्लर था, उसके बाद मैंने जब कहीं यहाँ पर बैठी औरतों से मिली, देखा मैंने लोगों को ज़रूरत है, तब जाके मैंने भैया को फाइनल पापा को बोला कि हाँ काम आएगा और मैं करूँगी तो अच्छा होगा शायद कल, तो ठीक है आज।
हम्म। मुझे चाहिए। अच्छा। बिल्कुल। थोड़ा सा रेखा मैं आपसे नाम को लेके पूछना चाहूँगी। जेवी नाम ही आपने क्यों सिलेक्ट किया? थोड़ा सा इसके पीछे कोई कारण है?
हाँ, हमारा एक प्लान था कि जब मैं पार्लर ओपन करूँगी, मतलब मेरा और मेरे भाई बहनों का, कि सबका एक एक लेटर लेके हम कुछ यूनिक सा बनाएंगे कुछ, तो वो तो नहीं बन पाया क्योंकि आठ हो रहे थे लेटर और उसमें थोड़ा गड़बड़, कुछ अच्छा सा बन नहीं पा रहा था।
हाँ।
तब उसके बाद लास्ट में हमने कहा कि मम्मी पापा के नाम पे हम पार्लर का नाम रखेंगे और तब जे से जगदीश पापा का नाम और वी से विद्या, तब जे वी करके वो एक अच्छा सा लग रहा था, सुनने में ही अच्छा लग रहा था। वो फिर मम्मी पापा का नाम है तो अच्छा ही लगेगा। <laughs>
बिल्कुल यानी कि नाम के साथ साथ माता पिता का आशीर्वाद भी आपको मिल गया।
आशीर्वाद भी उसमें है।
तो जैसे कि हम देखते हैं कि भटेलिया मार्केट में और पार्लर भी हैं तो आपके वहाँ ऐसी क्या सुविधा है कि मैं कहीं और ना जाके आपके ही पार्लर में आऊँ?
एक तो ये है मेरा टाइम ठीक रहता है और डेली आना रहता है, तो अभी तक ऐसी कोई प्रॉब्लम हुई नहीं है कि मैं नहीं आऊँ। और उसके ऊपर से काम का है, काम लोग तो हाथ ही देखते हैं, उसमें एक हाथ होता है एक व्यवहार होता है, दो चीज़ें शायद लोगों को अच्छी लगती होंगी, अब ये तो वो लोग बता सकते हैं, मैं नहीं।
अच्छा।
तो बोलते हैं जो मेरी थ्रेडिंग वगैरह है वो बड़ी फेमस है यहाँ पर, सभी से मैंने सुना है। तो जब कमेंट में आते हैं तो मेरे को भी अच्छा लगता है कि लोग बोल रहे हैं। और बाकी जो है फेशियल, थ्रेडिंग, वैक्सिंग और हेयर कट, ये सारी चीज़ें होती हैं, मैनिक्योर, पेडिक्योर। और मैं साथ में होम सर्विस भी देती हूँ।
अच्छा।
जैसे कई लोग आजकल ये कॉटेज वॉटेज वाले हैं वो लोग बुलाते हैं और जाती उन्हीं लोगों के वहाँ जो परमानेंटली यहाँ रह रहे हैं या उनका अपना खुद का घर है उन लोगों के यहाँ। तो इस वजह से भी हाँ मार्केटिंग फिर मेरी धीरे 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 आज ठीक है। ऑफ सीजन में दिक्कत होती है, बाकी टाइम अच्छा चलता है।
बिल्कुल, यानी कि श्रोता आप जब भटेले आएँगे तो आप देखेंगे कि चाहे दूसरे पार्लर बंद हो या ना हो, खुले हो, जो भी हो, जेवी ब्यूटी पार्लर हमेशा आपको खुला मिलेगा। और आप यहाँ पर मैनिक्योर, पेडिक्योर और भी जो सर्विस है आपको बताई गई उसका आनंद ले सकते हैं। थोड़ा सा रेखा मैं ये भी जानना चाहूँगी, क्योंकि शादी का सीजन होता है ना, बहुत सारे लोग होते हैं कि ऑफर देखते हैं, जिन लोगों को थोड़ा नॉलेज होता है पार्लर वगैरह का या शौक होता है, वो देखते हैं यार कि किस पार्लर में क्या ऑफर चल रहा है। तो क्या आपके वहाँ भी ऐसा कुछ सीजन के अकॉर्डिंग कुछ ऑफर चलते हैं?
नहीं, ऐसा ऑफर नहीं है। यहाँ पर लोग जैसे मेरे को आज तक मिले हैं तो थोड़ा सा रेट को लेके तो रहता है उनका और टाइमिंग का रहता है। अब यहाँ पर ऐसा है कि प्लेन्स में पार्लर की एक अलग तो है और यहाँ पर अलग है।
हाँ। हाँ।
अब उसमें मेरे को भी टाइम चाहिए कि वहाँ जाना है, घर जाके करना है, आना जाना, मुझे सब कुछ देखना होता है।
हाँ।
तो उसके बाद लोगों का जो थोड़ा सा एक आपने जो कहा कि जानने वाले जो होते हैं वो ब्रांड को लेके चीज़ों की ब्रांड ज़रूर पूछेंगे वो, तो उसके बाद मेरे पास सामान उनको अच्छा मिलेगा तो वो खुद ब खुद आते हैं और आके दोबारा भी मेरे को काम देते हैं।
हाँ। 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 हाँ।
ये चीज़ मैंने खुद से मतलब देखी भी है और लोगों ने मेरे से बोला उस टाइम तो ऐसा ऐसे बोलते हैं कि दिमाग ख़राब करके जाते हैं कि ये है वो है ऐसा वैसा करके। जब चीज़ें देखेंगे सामान मेरे पास कोई लोकल नहीं मिलेगा, आपको ब्रांडेड मिलेगा। और ख़ास करके मेकअप ऐसी चीज़ है उसमें हम ऐसा कर भी नहीं सकते, वो अपनी मार्केट ख़राब करेंगे हम।
हम्म हम्म।
तो हुआ है मेरे साथ ऐसा भी, लोग आके बोलते हैं, देखते हैं, उसके बाद फाइनल करते हैं।
बिल्कुल, जैसे कि रेखा आपने भी बताया कि वास्तव में आजकल लोग थोड़ा सा अपने ब्यूटी प्रोडक्ट को लेके थोड़ा जागरूक हो गए हैं। थोड़ा उनको ये रहता है कि यार मैं चेहरे पे कोई प्रोडक्ट लगा रही हूँ तो वो उसका साइड इफ़ेक्ट ना हो या भरोसेमंद वो पार्लर हो तो इतना भरोसा मुझे लगता है कि आपके पार्लर पे लोगों का अब हो गया है कि वो जो है यहाँ पर सर्विस ले सकते हैं। क्या कभी आपको ऐसा लगा कि यार मैंने एक ऐसा काम पकड़ लिया, कितना काम आ रहा है, या कभी लगा कि यार कैसा काम पकड़ लिया, कुछ काम ही नहीं आ रहा है, ऐसी सिचुएशन कभी आई है आपकी लाइफ में?
वैसे ऐसा होता नहीं है क्योंकि एक इंटरेस्ट वाला भी होता है।
हाँ।
तो काम में इंटरेस्ट पहले मतलब कम था, थोड़ा मतलब शौक जैसी थी, एक बचपना था, शौक थी।
हम्म। हम्म।
जब से मतलब इस लाइन पे गई तब जाके इंटरेस्ट और बढ़ा और चीज़ें जानने की इच्छा रहती है हमेशा, अच्छा करूँ और अच्छा सीखूं।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद जब यहाँ पे शुरुआती में जैसे थी चुनौतियाँ तो रहती हैं, तो काम नहीं आता था, अब रेंट भी देना है, ये करना है, तो ऐसा रहता था।
हम्म। हम्म।
अभी भी ऐसा होता है, सीजन टाइम तो चलो ठीक है, भीड़ भाड़ रहती है और उस टाइम पे दिल भी खुश जैसा रहता है कि हाँ काम आ रहा है, हम कुछ कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब ऑफ सीजन, जैसे ही सीजन निपटा तो सुनसानी होने लगती है।
हम्म।
एक आध हफ्ता तो ऐसा चले जाता है कि मतलब भाई मक्खियाँ भी नहीं आ रही हैं।
मक्खियाँ भी नहीं आ रही हैं।
सच्ची बात है, मक्खियाँ भी नहीं आ रही हैं।
तो ऐसी सिचुएशन को कैसे हैंडल करते हो?
तो वही होता है, आगे पीछे से मैनेज करना होता है।
हाँ।
अब काम हम ऐसा तो नहीं है कि एक महीने अच्छा काम भी तो आया, अच्छा बुरा दोनों चीजें देख के चलनी है ना, तो उसको आगे पीछे करके मैनेज करना होता है, तो हो जाता है मैनेज, अब तो हो जाता है।
हाँ। बिल्कुल। तो हाँ।
शुरुआती जब निकाल ली तो अब आगे को हो ही जाता है।
बिल्कुल। तो कई बार मैंने देखा है ना, महिलाओं के साथ भी ये दिक्कत होती है, शायद हमारे श्रोताओं के साथ भी होती होगी, मेरे साथ तो होती है। किसी महीने बहुत अच्छा हुआ, बहुत पैसा आ गया, ले भाई कहाँ उड़ाए पैसा ना, और अगला महीना है पूरा मतलब ऐसा चला गया कि कोरा कोरा, एक भी पैसा कहीं से नहीं आया। तो आपके साथ जब मतलब मैं ये जानना चाह रही हूँ आपसे ये कह के कि आप पैसों का मैनेजमेंट कैसे करते हैं, ताकि मुझे भी थोड़ा सीखने को मिले कि पैसों का मैनेजमेंट कैसे किया जाए।
नहीं, वो तैयारी रहती है और कुछ नहीं तो अपना रेंट तो रहता ही है, वो देना है तो देना ही है।
अच्छा, मतलब सेविंग का थोड़ा ध्यान से।
सेविंग हाँ, थोड़ा सा मतलब वो मैनेज करना ही पड़ता है और कुछ नहीं तो तभी कह रही हूँ, और कुछ नहीं भी होगा ऐसा होता नहीं है, मतलब महीने का खर्चा निकल जाता है, बाकी जो होता है रेंट का जो होता है वो फिक्स हमें इस महीने अगले महीने वो करके मैनेज करके रखना ही पड़ता है।
हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल, क्योंकि पैसों का मैनेजमेंट श्रोताओं बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर मैं महिलाओं को कहना चाहूँगी, वैसे तो महिलाएं काफ़ी मैनेज करती हैं, लेकिन हम जैसे लोगों के लिए ये चैलेंज होता है कि अगर पैसा आ रहा है तो उड़ा दो, हाँ, फिर अगला महीना थोड़ा सूखा सूखा गया, फिर हम पछता रहे हैं कि यार पिछले महीने मैंने ज़्यादा ही बर्बादी कर दी। तो ऐसा ना हो, इसलिए थोड़ा सा पैसों का मैनेजमेंट हम लोग करके चलें। अब रेखा, जैसे ना बहुत सारी बालिकाएं हैं जो पार्लर में रुचि रखते होंगे या उन्हें लगता होगा कि यार मैं बहुत अच्छा पार्लर का काम कर सकती हूँ या मुझे सीखना चाहिए तो आप उनको क्या सलाह देना चाहेंगे? अच्छी और बुरी दोनों सलाह जो आपको अपने एक्सपीरियंस से मिला है।
ये होता है ना काम में तो काम कहीं पर भी आप कर सकते हो, लेकिन ऐसा है हमारा थोड़ा जो ये ग्रामीण एरिया है, वहाँ पे इस चीज़ का अभी उतना नहीं है।
हम्म।
तो इक्का दुक्का तो चल सकते हैं, ज़्यादा यहाँ पर नहीं। वैसे पैसा अच्छा है पार्लर में और बहुत अच्छा कमा सकते हो, लेकिन प्लेन्स की तरफ़ अगर इसमें जाए और अच्छा काम सीख लो तो अच्छी बात है, कर सकती हैं औरतें।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अब उनको वो भी देखना होता है कि घर से भेजेंगे, नहीं भेजेंगे, कई चीज़ें उनके साथ होती हैं। मेरा जैसा तो ऐसा होगा नहीं, भाई तू जा कर, तूने करना है, अपने लिए करना है, ऐसा हर किसी के लिए नहीं होता है।
हम्म। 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 तो यानी कि आपकी जो एडवाइस है, जितना मैं समझ पाई हूँ कि पार्लर का काम करो आप, बहुत अच्छा है, लेकिन पहले ऑप्शन रखो आप कि ऐसी जगह हो जहाँ भीड़ भाड़ ज़्यादा हो, जहाँ आपको अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हो, जहाँ ज़्यादा कस्टमर आते हो। और अगर आप ग्रामीण क्षेत्र भी श्रोताओं चुनते हैं पार्लर का काम करने के लिए तो ऐसा क्षेत्र चुने जहाँ पर आ, कम पार्लर हो और आपके पास थोड़ा काम बढ़ा कर आए। तो अब जाते जाते एक आखिरी सवाल भी कह सकते हैं हम, अगर आपसे कोई संपर्क करना चाहे चाहे वो ब्राइडल मेकअप के लिए हो या फिर मैनिक्योर पेडिक्योर के लिए हो या जो भी सर्विस आपके द्वारा लोगों को दी जाती है, कैसे संपर्क करें?
अब बाकी जो कस्टमर यहाँ पर रहता है तो उससे तो विजिट कार्ड है, उससे करती हूँ। और यहाँ पर रेडियो श्रोताओं से, Kumaon Vani से मैं अपना नंबर बता रही हूँ तो उसमें आप संपर्क करें और प्लीज़ करें। <laughs> और मुझे सेवा का मौका दें। और मेरा नंबर है eight four double seven zero five one seven double one.
तो श्रोताओं, आप जीवी ब्यूटी पार्लर में रेखा से संपर्क कर सकते हैं eight four double seven zero five one seven one one, यानी कि चौरासी सतहत्तर जीरो पाँच सत्रह ग्यारह। यहाँ आके आप पार्लर से संबंधित सर्विस ले सकते हैं और ये पार्लर जो है वो केवल महिलाओं के लिए है, तो अगर महिलाएं आए तो और खुशी होगी। और रेखा, आपसे बात करके मुझे बहुत खुशी हुई। उम्मीद करते हैं कि आप उन महिलाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत हैं जो अभी अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती हैं।
और आपका भी धन्यवाद दी, आपने मुझे मौका दिया यहाँ पर बोलने का और इतनी जानकारी ये लोगों तक पहुँचाने का। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे बात करके मेरे को भी बहुत खुशी हुई।